तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sujit Singh का channel civil construction and architecture. तो इसमें हम लोग पिछले बार वीडियो में डिस्कस किए थे कि बात होगी ओपनिंग के बारे में, ठीक है। ये ओपनिंग स्ट्रक्चर में क्यों बनता है, क्या पर्पस होता है, वो बताया गया था और उसके हिसाब से क्या क्या अरेंजमेंट होता है। तो आज हम लोग सबसे जो सिंपलेस्ट है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो पहले हम जान लें कि कहाँ कहाँ ओपनिंग बनता है। तो एक तो आप मानिए कि जो rcc इंक लगता है ख़राब हो गया, rcc slab होता है उसमें ओपनिंग बनेगा, rcc वाल होता है उसमें ओपनिंग बनेगा, rcc बीम होता है उसमें ओपनिंग बनेगा, rcc का इक्विपमेंट फाउंडेशन होता है उसमें ओपनिंग बनेगा, ब्रिक वाल में ओपनिंग बनेगा। सभी में अलग अलग पर्पस है और ओपनिंग का अरेंजमेंट अलग अलग ढंग से होता है। इसके अलावा भी ये भी है, स्पेसिफिक है, आपको बताएंगे। जैसे साइलो में ओपनिंग बनता है, ठीक है, मिल्स में ओपनिंग बनता है, कंट्रोल रूम में ओपनिंग बनता है, केबल ट्रेंच में ओपनिंग बनता है। तो ये थोड़ा स्पेसिफिक चीज़ हो जाता है, जल्दी आपको समझ में नहीं आएगा, तो हम लोग इसमें से देखकर आपको बताएंगे क्या होता है। तो rcc slab से हम स्टार्ट करते हैं। rcc slab में जो ओपनिंग बनता है, तो rcc slab जो होता है, छत हो सकता है, फ्लोर हो सकता है, ये जनरली 100 mm का हो सकता है, 125 हो सकता है, 115 हो सकता है, 100, 150 हो सकता है, 200 हो सकता है, 250 हो सकता है, इससे अधिक भी हो सकता है, ठीक है। तो सिंपलेस्ट हम लोग आज बात करेंगे, ये 100, 115, 125 ये जो है सो हमारा होम में है ना, फ्लैट जो है, अपार्टमेंट का जो फ्लैट होता है उसमें, कमर्शियल बिल्डिंग में, यूटिलिटी बिल्डिंग में, जहाँ पर इस बिल्डिंग का यूज ऑफिस, रेजिडेंस और कमर्शियल कॉम्प्लेक्सेस के लिए किया जाता है। जनरली ये तीन थिकनेस होता है स्लैब का। तो इसमें क्या है, 100, 115, 125। तो ये जो कमर्शियल बिल्डिंग, रहने वाला बिल्डिंग वगैरह में जो बनता है इसमें, तो ये आपका शाफ्ट हो सकता है, वेंटिलेटर हो सकता है, एग्जॉस्ट हो सकता है, कई सारा चीज़ हो सकता है। तो हम लोग सबसे पहले जानेंगे कि इसका reinforcement कैसे होता है। तो हम सपोज करो कि देखिए, आप सपोज कीजिए कि एक स्लैब का एक्सटेंशन पार्ट हम ड्रॉ कर रहे हैं, ठीक है। कोई भी slab 100, 125, 115 slab extension part है, इधर भी एक्सटेंड हो रहा है, इधर भी एक्सटेंड हो रहा है। यहाँ पर एक ओपनिंग है, ठीक है। अब सबसे सिंपलेस्ट से हम लोग डिस्कशन करते हैं ये ओपनिंग का अरेंजमेंट होगा कैसे। सपोज करो कि स्लैब का थिकनेस 100 mm है, ठीक है, या 115 है, या 100 125 है। ये सेक्शन हम आप काटते हैं। सेक्शन काटने के बाद ये कैसा दिखेगा, ये स्लैब है, ठीक है, स्लैब। ये सपोज करो ये थिकनेस है स्लैब का, TH के लिख देता है, ठीक है। और ये जो है तो यहाँ ओपनिंग जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो ओपनिंग रहेगा तो जब इधर से व्यू देखेंगे आप इधर से, तो ये सॉलिड एज दिखाई देगा उस तरफ का, उस तरफ का, ठीक है। अब एक प्राइमरी चीज़ जो ओपनिंग होता है उसका ड्राइंग में पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन कैसा होता है, देखिए बताता है, इस ढंग से ड्राइंग में रहेगा वो, ठीक है। यूटिलिटी के अनुसार इसको कभी ओपनिंग बोल सकते हैं और कभी इसको कटआउट बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें reinforcement कैसे होगा, तो reinforcement जो है थोड़ा सा नीचे आता है। जस्ट आप समझने की कोशिश करो, ये स्लैब का पोर्शन है सपोज करो, ठीक है, ये opening अगर ये 100 mm का है, 100 या 115 का है, तो इसके सराउंडिंग में सरिया जाएगा। अगर reinforcement डिजाइन में सिंगल लेयर में है तो ये सरिया सिंगल लेयर में रहेगा, अगर डबल लेयर में है तो सरिया डबल लेयर में रहेगा, ठीक है। ये सरिया दो हो सकता है, तो थोड़ा सा डिजाइन का कंसेप्ट है, उतना डिटेल में नहीं जाएंगे, आपको खुद भी पढ़ना पड़ेगा इस ढंग का। तो ये सिंगल लेयर भी हो सकता है। देखिए ये सरिया आपका 10 डाया का भी हो सकता है, 12 डाया का भी हो सकता है, ये नंबर में होगा। जैसे लिखा रहा है कि around opening 2 numbers of 10 dia 12 dias reinforcement all around all four side, ऐसा करके। तो ये जो सरिया है, ये क्रॉस सेक्शन का ड्राइंग इसको यूज कर रहे हैं, तो ये दो सरिया ऐसा दिखाई देगा। ये अगर सिंगल लेयर में है तो मेन सरिया यहाँ नीचे रहेगा, स्लैब का सरिया यहाँ नीचे है आपका, इसके ऊपर में दिखलाई देगा। और नहीं अगर डबल लेयर में सरिया है, सपोज करो कि ये ऊपर भी सरिया है इसमें, ठीक है, ऊपर भी सरिया है, तो ये दो ऊपर भी दिखलाई देगा ये opening का सरिया। तो हमको लगता है कि इतना से आपको समझ में आ गया होगा। स्लैब का सरिया अगर सिंगल लेयर है तो opening का सरिया सिंगल लेयर होगा, अगर डबल लेयर है तो डबल लेयर होगा। ये डाया जो है ये डिसाइड करेगा आपका आर्किटेक्ट कि डाया कितना होने वाला है इसका, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका, ये हो गया सरिया का कहानी, ठीक है। अब एक और चीज़ ध्यान देने वाला बात है, इस सरिया का लेंथ कितना हो गया, सरिया का लेंथ कितना हो गया। तो मान लीजिए कि opening है, opening का एज है ये, ठीक है, ये इधर एज है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, इस सरिया का लेंथ कितना हो जाएगा, 50 डी। डी क्या है, डायमीटर ऑफ सरिया, समझ गए। उसी तरह मान लीजिए कि ये एज है opening का, तो opening का यहाँ से यहाँ तक ये क्या हो गया, 50 डी। डी क्या है, डाया ऑफ reinforcement. अब सपोज कि ये ये ओपनिंग ऐसा है, 500 का ओपनिंग है, मतलब रख लो कैलकुलेशन के लिए 500 बाई 500 का ओपनिंग है, ठीक है। तो सरिया का लेंथ कितना होगा, सरिया का लेंथ कितना होगा दिखलाई दे रहा होगा। सरिया का लेंथ मतलब कटिंग लेंथ कितना होगा, कटिंग लेंथ मान लो कि ये सरिया का निकालना है, ठीक है। तो 500 mm में लिखेंगे हमेशा, 500 इधर भी है इतना, इधर भी है इतना, एज के बाद दोनों तरफ है, तो 2 इंटू 50, सपोज करो कि 10 का सरिया है। कैलकुलेशन को सिंपल करने के लिए 50 डी, ठीक है। तो ये कितना हो गया 500 प्लस 500 इंटू 2, तो 1000, ये कितना हो गया आपको 1500 mm। तो इस सरिया का लेंथ इतना हो गया, ठीक है। अब इसका प्लेसमेंट कैसा है, इसको हम मिटा देते हैं तो फिगर बनाने के लिए जगह बचेगा। ये मान लो कि ये सपोज करो कि ये स्लैब का है और ये आपका ओपनिंग दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो स्लैब का सरिया होगा, देखो ये एंड पॉइंट हो गया, ये कंक्रीट का इधर एंड पॉइंट है, इधर एंड पॉइंट है, तो ये एंड पॉइंट है। तो ये सब सपोज करो कि स्लैब का सरिया आ रहा है, ठीक है। तो उसको कवर तो होगा ना, 25 mm कवर या जो होता है, तो यहाँ तक टर्मिनेट हो जाएगा। एल भी हो सकता है, ठीक है, ये एल भी हो सकता है। अगर ऊपर का सरिया रहेगा तो ऊपर का सरिया में भी एल हो सकता है, ठीक है। फिर एडिशनल reinforcement भी हो सकता है LB4 पर, जिसको एक्स्ट्रा बोलता है। तो आपका जो प्लेसमेंट होगा ये ओपनिंग का सरिया का, वो किधर होगा, इसके अंदर में करना का, ठीक है। एज इधर नहीं कर देना है, इधर कर दोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। ये दो सरिया ऐसा आ गया, अगर ऊपर में भी है तो ऐसा आ गया। तो ये जो स्लैब का कवर है, सपोज करो कि 25 mm कवर है, है ना। अब फिर 25 mm कवर हो गया है कंक्रीट फेस से, यहाँ इसमें ड्रॉ कर लो, ये स्लैब का जो सरिया जा रहा है, तो सपोज करो कि ये सरिया ही है, तो 25 mm इधर कवर हो गया, उसके अंदर में लगेगा ये जो एल रहेगा या नहीं भी रहे तो कुछ अंदर में करके लगाना है, तभी बाइंडिंग करने में सुविधा होगा। तो इसी तरह चारों बगल से होगा आपको, टॉप और बॉटम में भी होगा।
इसके बाद और भी कंडीशन है, ये वीडियो जरा बड़ा होते जा रहा है। इसमें जो ये ओपनिंग का पर्पस होता है, अब ये हम ओपनिंग आपको बताया 100, 115, 125 के लिए, ठीक है। अब इसमें क्या है कि इसका पर्पस क्या हो सकता है, है ना। इस ओपनिंग का पर्पस के वीडियो लगातार देखते रहिए, इसको इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो ओपनिंग का जो पर्पस है, ठीक है ना, इसका पर्पस होता है, क्या पर्पस है? आदमी के आने जाने के लिए है, सामान ऊपर नीचे करने के लिए है, ये एग्जॉस्ट के लिए है, क्या है? जैसे एज ए मैनहोल यूज कर रहा है, या एग्जॉस्ट यूज कर रहा है, या वेंटिलेटर यूज कर रहा है, या लिफ्टिंग शाफ्ट के लिए यूज कर रहा है, उस हिसाब से इसका अरेंजमेंट कैसे होगा आपको अगला वीडियो में बताएंगे, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। तो वीडियो को आप लोग फैलाइए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, डाउट होता है तो कॉल कीजिए। और आप देख रहे हैं civil construction and architecture by Sujit Singh, ठीक है। और हमारा और भी चीज़ आ गई है HTTPS, ठीक है। और हमारा वेबसाइट है techno digital sorry .co.in, technodigital.co.in। Google पर जाइए और गूगल पेज पर ही आपको एक पेज है मेरा, अच्छा पेज है, सुजीत अपोस्ट्रोफी कैरियर काउंसलिंग, ठीक है। इस पेज पर आप विजिट कीजिए, आपको कोई भी क्वेरी हो, कोई प्रोफेशनल हेल्प लेना हो, किसी भी तरह का कोई बात हो तो उसके थ्रू हमको कांटेक्ट कर सकते हैं, technodigital.co.in। तो आज के लिए इतना है। Please follow and share it. इसको आगे बढ़ाना है ताकि मैक्सिमम लोगों को इससे हेल्प मिल सके। तो आज के लिए इतना है और thank you, ठीक है।